हेलो व्यूअर्स, मैं हूं Sartaz Sir और आप देख रहे हैं Sartaz Sir Ki Class। भाई साहब आज के दिन की ये वीडियो बेहद खास है क्योंकि आज मैं आपको सिखाने वाला हूं ट्रांसलेशन, और स्टोरी भी छोटी मोटी नहीं ली है बल्कि सलमान खान की पॉपुलर फिल्म Tere Naam की स्टोरी ली है। ये जानबूझ के लिए ताकि आपका दिल लगा रहे और देखो ट्रांसलेशन कैसे करते हैं। अब इस ट्रांसलेशन में आप ध्यान से देखना कैसे प्रीपोजिशन कौन सी जगह पे लगाते हैं, किस तरह से फ्रेजेस का यूज करते हैं, कैसे सेंटेंस सेटअप करते हैं, ये सारी चीजें आपको समझ में आएंगी और मजा भी आएगा। सही है। अब राधे राधे मत बन जाना, आप सीधे अच्छे से बैठो, बाल ऐसे ऊपर कर लेना, ठीक है। और इस वीडियो को फिर देखना जरा ध्यान से। अब Tere Naam फिल्म की ट्रांसलेशन करने के लिए, आई मीन उसकी ट्रांसलेशन स्टोरी की सीखने के लिए इस वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, सब्सक्रिप्शन बटन के बाद में एक बेल आइकन को उसको दबा दीजिए ताकि रोजाना वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए।
तो चलेगा, इस शुरुआत करते हैं इस वीडियो की और हमारे सामने है Tere Naam फिल्म की एक हिंदी में छोटी सी स्टोरी। सबसे पहले मैं आपको इस स्टोरी पढ़कर सुना देता हूं। Tere Naam फिल्म राधे मोहन के बारे में है, जो कॉलेज से निकला हुआ एक लड़ाकू लड़का होता है, जो परेशान करने के बाद एक पारंपरिक ब्राह्मण लड़की प्रथम वर्ष की छात्रा निर्जरा को अपना दिल दे बैठता है। जब निर्जरा उसका प्यार स्वीकारती है तो राधे पर गुंडों के गिरोह द्वारा हमला किया जाता है। वह अपना दिमाग खो देता है और उसे एक आश्रम में भर्ती कराया जाता है, जहां यह आशा की जाती है कि उपचार के अधिक परंपरागत साधन उस पर प्रभाव डाल सकते हैं। आखिरकार वह सामान्य हो जाता है और निर्जरा के घर वापस जाता है। उसे पता चलता है कि उसने आत्महत्या कर ली है। इस तथ्य को स्वीकार करने के बाद वह आश्रम लौटता है। अंत में दिखाया जाता है कि राधे अपना पूरा जीवन आश्रम में बिताता है। आइए इस स्टोरी को इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं step by step, sentence wise. सबसे पहला सेंटेंस है Tere Naam फिल्म राधे मोहन के बारे में है। इसकी इंग्लिश होगी Tere Naam movie is about Radhe Mohan. ये सेंटेंस बहुत आसानी से ट्रांसलेट हो गया, इजी था। यहां पर इसका इस्तेमाल इसलिए किया गया क्योंकि हिंदी के वाक्य में अंत में लिखा है है, और अबाउट इसलिए लगाया गया क्योंकि अबाउट का मतलब होता है के बारे में। अगला वाक्य है जो कॉलेज से निकला हुआ एक लड़ाकू लड़का होता है। इंग्लिश होगी राउडी एक्स कॉलेज बॉय। अब इस सेंटेंस को ध्यान से देखिए, इसमें जो के लिए कुछ भी नहीं लगाया मैंने, वो इसलिए क्योंकि जिसके बारे में बात हो रही है ऑलरेडी उसका नाम पहले सेंटेंस में लिखा हुआ है। और ये इंग्लिश का रूल होता है कि जब भी किसी व्यक्ति के बारे में बात हो और उसका नाम ऑलरेडी मेंशन किया जाए तो बाद में अगले सेंटेंस में उसके लिए जो के लिए, वह के लिए, ऐसे कुछ के लिए ही, दैट वगैरह कुछ नहीं लगाते हैं। और राउडी का मतलब होता है एक लड़ाकू, यानी कि लड़ाई झगड़ा करने वाला, बात बात पे झगड़ने वाला। एक्स कॉलेज बॉय का मतलब होता है कॉलेज से निकला हुआ, यानी जिसने कॉलेज छोड़ दिया हो। जो परेशान करने के बाद, अब यहां पे देखिए हु आफ्टर रैगिंग, हु के लिए जो, आफ्टर रैगिंग यानी परेशान करने के बाद। हालांकि परेशान करने के लिए और भी शब्द हो सकते थे जैसे कि ट्रबल या फिर कोई और, लेकिन रैगिंग शब्द इसलिए इस्तेमाल किया गया क्योंकि ये स्टूडेंट है कॉलेज का, तो कॉलेज में परेशान करना यानी रैगिंग करना। तो आफ्टर रैगिंग यानी परेशान करने के बाद एक पारंपरिक ब्राह्मण लड़की प्रथम वर्ष की छात्रा निर्जरा को अपना दिल दे बैठता है। तो सबसे पहले लिखेंगे लूजेस हिज हार्ट, यानी कि अपना दिल दे बैठता है, यानी कि फालतू की चीजें पहले नहीं लिखते हैं, पहले काम लिखते हैं, वर्ब लिखते हैं, क्रिया लिखते हैं। तो क्रिया इसमें क्या हो रही है, क्रिया यही हो रहा है कि दिल, दे, दिल दे देना, दिल खो देना, प्यार हो जाना। तो इसके लिए अंग्रेजी फ्रेज है लूज द हार्ट। तो यहां पे लूजेस हिज हार्ट, हिज यानी अपना, अपना कौन, राधे की बात हो रही है तो लड़का है तो इसलिए हिज। आ, किसको दे देता है, to first year student Nirjara, प्रथम वर्ष की जो छात्रा है निर्जरा, उनको दे देता है। अब आगे निर्जरा के बारे में एक लाइन और कही गई है कि निर्जरा और क्या है, निर्जरा एक पारंपरिक ब्राह्मण लड़की है, तो ये भी लिख देते हैं अ ट्रेडिशनल ब्राह्मण गर्ल। तो इस तरह से सेंटेंस देखिए कितना बड़ा था, लेकिन इसको शॉर्ट करके छोटे-छोटे करके टुकड़ों में लिखा। सबसे पहले लिखा दिल दे देता है, किसको दे देता है, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट को दे देता है, और वो स्टूडेंट कैसी है, तो वो एक ट्रेडिशनल ब्राह्मण लड़की है। तो इस तरह से लिखते हैं। आगे है जब निर्जरा उसका प्यार स्वीकारती है, तो इंग्लिश होगी just when Nirjara accepts his love. यहां पर जस्ट व्हेन का मतलब होता है जब, वैसे खाली व्हेन का मतलब भी होता है जब, लेकिन जस्ट व्हेन का ठीक तभी, ठीक उसी समय। किस समय, जब वो उसका प्यार स्वीकारती है। निर्जरा एक्सेप्ट्स हिज लव, यानी कि जब वो उसका प्यार स्वीकारती है। एक्सेप्ट में एस लगाना पड़ा क्योंकि ता है प्रेजेंट डेफिनेट टेंस, और हिज इसलिए लगाया क्योंकि लड़के की बात हो रही है, हिज लव। आगे क्या होता है, तो राधे पर गुंडों के एक गिरोह द्वारा हमला किया जाता है। किया जाता है यानी ये काम किया जाता है, ये पैसिव वॉइस में बनेगा। Radhe is attacked by a gang of hooligans. यहां पर राधे इज अटैक्ड यानी राधे पर हमला किया जाता है, तो इज अटैक्ड इसके बाद थर्ड फॉर्म पैसिव वॉइस में लगती है, जाता है जाती है में, किसके द्वारा, by a gang of hooligans. Gang का मतलब होता है ग्रोह, या और हॉलीगन्स का मतलब होता है गुंडे, मवाली, तो गैंग ऑफ हॉलीगन्स हो गया। वह अपना दिमाग खो देता है, कौन खो देता है, राधे। तो इंग्लिश होगी लूजेस हिज माइंड। अब यहां पे फिर से देखिए मैंने वह के लिए ही नहीं लिखा, वजह क्या है, क्योंकि ऑलरेडी सेंटेंस में ऊपर लिखा है कि राधे इज अटैक्ड, राधे पर अटैक किया जाता है और अटैक करने का रिजल्ट क्या होता है कि वो अपना माइंड खो देता है, यानी माइंड वाला सेंटेंस अटैक वाले सेंटेंस से जुड़ा हुआ है, तो इसलिए दोबारा से ही या फिर हिज या फिर दैट या द लगाने की जरूरत नहीं है। तो यहां पे हिज माइंड अपना दिमाग खो देता है। अब आगे क्या होता है, और यानी कि एंड उसे एक आश्रम में भर्ती कराया जाता है। यह भी वाक्य पहले वाले वाक्य से जुड़ा हुआ है। किस वाले वाक्य से? अटैक वाले से। यानी पहले अटैक होता है, फिर उसका दिमाग चला जाता है, यानी वो पागल हो जाता है, या एक तरीके से कहें मेंटली डिस्टर्ब्ड हो जाता है, और उसके बाद उसे एक आश्रम में भर्ती कराया जाता है। तो सारे सेंटेंसेस जुड़े हुए हैं, तो यहां पर फिर से उसे के लिए कुछ भी नहीं लगाएंगे, सीधा सीधा लिखेंगे इज एडमिटेड टू एन आश्रम, खत्म हो गया बस। इज एडमिटेड यानी कि उसे एडमिट किया जाता है, भर्ती कराया जाता है टू एन आश्रम, एक आश्रम में। अब जहां, जहां के लिए वेयर, ये तो खत्म हो गया। यह आशा की जाती है, देखिए ऊपर अभी हमने जाता है जाती है वाला बनाया था और ये फिर से आ गया, हमला किया जाता है तो इज एम आर के साथ थर्ड फॉर्म लगाई थी मैंने, ये फिर से आ गया कि यह आशा की जाती है, तो इंग्लिश होगी इट इज होप्ड, यहां पर आशा करना होप, उसकी थर्ड फॉर्म लगी हुई है। अब आगे का सेंटेंस थोड़ा मुश्किल है, ध्यान से सुनेंगे कि उपचार के अधिक परंपरागत साधन उस पर प्रभाव डाल सकते हैं। उपचार यानी कि उसका जो ट्रीटमेंट होगा परंपरागत तरीके से, ट्रेडिशनल तरीके से, यानी डॉक्टरी इलाज नहीं होगा, नॉर्मल नहीं होगा, जो आ, परंपरा वाला तरीका है, जो वेदों द्वारा तरीका है, वो उसके उस पर अच्छे प्रभाव डाल सकते हैं। तो इसकी इंग्लिश होगी the more traditional means of treatment could have an effect on him. तो यहां पे ट्रेडिशनल मींस का मतलब होता है उपचार के तरीके या उपचार के साधन। मींस का मतलब साधन या तरीके होता है, ट्रेडिशनल मतलब वही परंपरागत जो आ, परंपरा चली आ रही है। तो और कुड हैव मतलब डाल सकता है, क्योंकि ये पास्ट की बात हो रही है और अब हम बता रहे हैं तो कुड हैव का इस्तेमाल हुआ। एन इफेक्ट यानी कि एक प्रभाव। आखिरकार वह वापस सामान्य हो जाता है। आखिरकार के लिए इवेंचुअली मैंने इस्तेमाल किया, वह सामान्य हो जाता है तो नॉर्मल कहते हैं, लेकिन वापस से सामान्य हो जाने को रिटर्न नॉर्मल कहते हैं। तो इंग्लिश होगी ही रिटर्न्स टू नॉर्मल, तो वह सामान्य हो जाता है, he returns to normal, eventually he returns to normal यानी सामान्य हो जाता है। फिर क्या होता है, और निर्जरा के घर वापस जाता है। अब और के लिए एंड, अब वापस जाना गो बैक होता है, लेकिन वो वापस कैसे जाता है, भागता हुआ जाता है। तो मैं फिल्म को ध्यान में रखते हुए गो बैक की जगह या रिटर्न की जगह इस्तेमाल कर रहा हूं rushes back to Nirjara's house. यहां पे रशेस बैक, रश बैक का मतलब होता है वापस जल्दी से भागना, वापस, बैक मतलब वापस और रश मतलब तेजी से भागना, और खाली रश का मतलब होता है जल्दी करना, जल्दी से। तो रशेस बैक यानी वापस जल्दी से जाता है टू निर्जरा हाउस। रश में एस लगाना पड़ा, वजह क्या थी, क्योंकि present definite tense singular person ता है थी में लगता है। उसे पता चलता है, अब पता चलने को कम टू नो कहते हैं, तो इंग्लिश होगी he comes to know, he comes to know. यहां पे फिर से टेंस था ताहे तीहे वाला, तो इसलिए एस का प्रयोग करना पड़ा सिंगुलर पर्सन के साथ। अगर प्लूरल होता तो एस आई एस नहीं लगता। क्या पता चलता है कि उसने आत्महत्या कर ली है। अब किस की के लिए दैट लगा दिया, उसने, उसने किसने, निर्जना ने आत्महत्या कर ली है। तो यहां पर शी का प्रयोग करते हुए बनाएंगे she has committed suicide. Commit suicide का मतलब होता है आत्महत्या कर लेना। करने के लिए डू वगैरह नहीं लगाते सुसाइड के साथ, committed suicide. She has committed suicide कर ली है, आ है, ई है, चुका है, चुकी है, हैज का इस्तेमाल हुआ, यानी वह, आ, सुसाइड कर चुकी है या उसने सुसाइड कर लिया है। तो फिर क्या होता है, इस तथ्य को स्वीकार करने के बाद, यानी ये जो बात है कि उसने आत्महत्या कर ली है, इसको वो एक्सेप्ट कर लेता है, उसे पता है अब वो जिंदगी में कभी वापस नहीं आएगी। आफ्टर एक्सेप्टिंग, स्वीकार करने के बाद, आफ्टर एक्सेप्टिंग दिस फैक्ट, इस, इस, इस फैक्ट को, यानी इस तथ्य को, इस बात को, क्या होता है, आ, वह आश्रम लौटता है, यानी वापस चला, वापस चला जाता है। तो इंग्लिश होगी he returns to the ashram, he returns to the ashram. यहां पे रिटर्न में एस लगाना पड़ता है और आश्रम के साथ द लगाना पड़ा, क्योंकि ये वही आश्रम है जिसमें उसका इलाज चल रहा था। जब हम किसी एक सेम थिंग की बात करते हैं और नाउन में, तो उससे पहले द लगाते हैं, तो यहां पे द आश्रम हो गया। अंत में दिखाया जाता है, तो अंत में इन द एंड दिखाया जाता है, it shows, it is shown भी कर सकते हैं, थर्ड फॉर्म के साथ पैसिव वॉइस में हम बना सकते हैं इट शोज, या देखते हैं, ऐसा दिखता है, ऐसे भी कर सकते हैं। क्या दिखाया जाता है कि राधे अपना पूरा जीवन आश्रम में बिताता है, तो इंग्लिश होगी राधे स्पेंड्स, स्पेंड मतलब बिताना, his whole life in the ashram, आश्रम के अंदर अपनी पूरी जिंदगी। तो कुछ इस तरह से आपने देखा कि हमारी स्टोरी ट्रांसलेट हो गई और आपने इसमें कई मजेदार वर्ड्स सीखे होंगे, जैसे कि हॉलीगन्स या फिर राउडी या फिर ट्रेडिशनल और भी बहुत कुछ। तो है ना कमाल की चीज, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
तो भाई साहब ये थी आज की वीडियो Tere Naam फिल्म की स्टोरी की ट्रांसलेशन के ऊपर। I am sure कि आपको बहुत मजा आया होगा और मजे मजे में आपने बहुत अच्छी अच्छी चीजें भी सीखी होंगी, है ना कमाल की चीज। अरे ऐसी ऐसी चीजें खोजता हूं मैं YouTube पे, इकलौता ही हूं अकेला। अब भैया आपको ये वीडियो कैसी लगी ये मुझे इस वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, थोड़ा मुझे अच्छा लगेगा, मेरा खून बढ़ जाएगा। और ये भी सजेस्ट करना कि नेक्स्ट वाली कौन सी फिल्म की आप ट्रांसलेशन देखना चाहते हो, क्योंकि नेक्स्ट पार्ट जल्दी लाने वाला हूं मैं। अब मैं सोच रहा हूं कि थोड़ी ट्रांसलेशन ट्रांसलेशन वाली वीडियो दो तीन हजार डाल दूं यहाँ पे, ठीक है। तो कमेंट करना, सजेस्ट करना, फीडबैक देना, प्यारे प्यारे मेरे लिए बातें लिखना, मेरी खूबसूरती की तारीफ करना और इस वीडियो को सबके साथ शेयर करना और, और जाते जाते इस वीडियो को एक टुच्चा सा लाइक देकर जाना।